क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है, One evening Kaushik was in a park. एक शाम की बात है, Kaushik जो है एक पार्क में था। चिल्ड्रन वेयर playing cricket, और वहाँ पे बच्चे cricket खेल रहे थे। Birds were singing on a nearby tree of height 80 metre. तो वहाँ पे जो बर्ड्स हैं, चिड़िया हैं, वो गा रहे थे बगल के पेड़ में, जिसका हाइट जो है ना वो 80 मीटर है। यहाँ पे ध्यान से देखिए, ये जो बर्ड है यहाँ पे बर्ड ए है, इसका हाइट 80 मीटर है इस ट्री का, और यहाँ पे बर्ड जो है ना वो गा रहे थे। He observed a bird on the tree at an angle of elevation of 45 degree. और वो देखता है कि जो बर्ड है, चिड़िया है पेड़ पे, उसका एंगल ऑफ एलिवेशन जो है ना वो 45 डिग्री है। यहाँ पे ध्यान से देखिए, ये जो एंगल ऑफ एलिवेशन है, यहाँ पॉइंट सी से वो देख रहा है Kaushik, और ये जो एंगल ऑफ एलिवेशन है ये 45 डिग्री का है। इसके बाद देखिए इसमें बोलता है कि when a sixer was hit a ball flew through the tree frightening the bird to fly away. अब वहाँ पे एक बच्चा छक्का मारता है तो जो बाल है वो पेड़ के बगल से गुजरता है, जिससे जो बर्ड है ना वो डर जाता है और उड़ जाता है। In 2 seconds he observed the bird flying at the same height at an angle of elevation of 30 degree. तो 2 सेकेंड में वो देखता है कि जो चिड़िया है वो सेम हाइट पे उड़ रहा है। अब जो एंगल ऑफ एलिवेशन उसका 45 डिग्री था, है ना। यहाँ पे देखिए हमने देखा है कि जो एंगल ऑफ एलिवेशन 45 डिग्री है, अब ये बर्ड जो है यहाँ से उड़ के यहाँ पे पहुँच गया, पॉइंट डी पे पहुँच गया, तो यहाँ पे एंगल ऑफ एलिवेशन कितना हो गया, ये, ये हो गया 30 डिग्री का। इसके आगे में बोलता है and the ball flying towards him at the same height at an angle of elevation of 60 degree. और जो बॉल है वो उड़ रहा है उसकी तरफ, और उसका भी हाइट जो है ना वो सेम है, मतलब 80 मीटर का है, लेकिन एंगल ऑफ एलिवेशन कितना है, ये है 60 डिग्री का। ये देखिए यहाँ पे जो बॉल एफ है ना ये, और यहाँ पे Kaushik सी है, और यहाँ पे जो कि एंगल ऑफ एलिवेशन कितना है ये 60 डिग्री का है। तो क्वेश्चन बिल्कुल अच्छे से समझ में आ गया होगा आप लोगों को। अब देखिए इसका फर्स्ट क्वेश्चन क्या बोलता है, at what distance from the foot of the tree was he observing the bird sitting on the tree. तो यहाँ पे ये पूछ रहा है कि ये जो ए बी ट्री है इसके फुट से, माने पॉइंट बी से ये जो Kaushik है सी पे, इसके बीच का डिस्टेंस कितना है, माने बी सी का डिस्टेंस कितना है, इसको हमको फर्स्ट क्वेश्चन में फाइंड आउट करना है। अब देखिए इसको सॉल्व करने के लिए ना हमको क्या करना है, ए बी सी को अलग से ड्रा कर लेना है। इसमें भी 80 मीटर दिया हुआ है और एंगल ऑफ एलिवेशन जो है ना वो 45 डिग्री का है, जिसको मैंने यहाँ पे अलग से ड्रा कर लिया है। अब ऐसा ड्रा करने के बाद देखिए यहाँ पे एंगल ऑफ एलिवेशन 45 डिग्री का है और हम लोग को चाहिए क्या बी सी, तो इसके लिए हम लोग 10 को यूज करेंगे, 10 45 डिग्री इक्वल टू होगा ए बी अपान बी सी, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए बी सी इक्वल टू क्या होगा, ए बी अपान टेन फोर्टी फाइव डिग्री।
और हमको मालूम है टेन फोर्टी फाइव का वैल्यू वन होता है और ये भी एट्टी है, तो eighty upon one equal to eighty metre, ठीक। तो इसका आंसर क्या आ गया, B C equal to eighty metre. इसका सेकेंड क्वेश्चन है how far did the bird fly in the mention time. जो टाइम यहाँ पे दो सेकंड का दिया हुआ है उसमें बर्ड जो है ना वो कितना डिस्टेंस ट्रेवल करता है या उड़ता है। तो यहाँ पे देखिए बर्ड पॉइंट ए से पॉइंट डी तक जा रहा है दो सेकंड में। तो इसमें हमको सबसे पहले फाइंड आउट कर लेना है ये जो डिस्टेंस है सी ई उसको। जब डिस्टेंस सी को फाइंड आउट कर लेंगे ट्रायंगल सी डी ई से, जिसमें एंगल ऑफ एलिवेशन थर्टी डिग्री का है, हमने पहले ही फाइंड आउट कर लिया है ये जो डिस्टेंस सी बी है उसको। तो जो सी ई है उससे सी बी को माइनस करेंगे तो इसमें जो क्वेश्चन में पूछ रहा है कि बर्ड कितना उड़ रहा है या कितना डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है ना, वो बी ई है, उसको हम इजीली फाइंड आउट कर लेंगे। अब देखिए वो डायग्राम जो मैंने समझाया है उसको मैंने यहाँ पे ड्रा कर लिया है। इसमें हमको लेना है इन ट्रायंगल, ये ट्रायंगल है आपका सी डी ई, ठीक। अब ये ट्रायंगल सी डी ई में हम लोगों को चाहिए क्या, सी ई चाहिए, इसके लिए लेंगे tan thirty degree equal to होगा डी ई अपान सी, ठीक। और हमको मालूम है जो डी ई है ना ये भी कितना है, एट्टी मीटर है, तो ये एट्टी मीटर है इसमें। तो यहाँ पे देखिए डी का वैल्यू एट्टी मीटर हो गया और सी हमको फाइंड आउट करना है, और टेन थर्टी का वैल्यू होता है वन अपान रूट थ्री, ठीक। तो इसको आगे जाके सॉल्व करेंगे तो सी इक्वल टू होगा एट्टी रूट थ्री मीटर। और क्वेश्चन में हमको पूछ रहा है कि ये कितना डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है, तो डिस्टेंस क्या है, यहाँ पे बी है। अब बी को फाइंड आउट करने के लिए हमको यूज करना होगा B equal to C E minus C B, ठीक। अब यहाँ पे सी जो है ना वो एट्टी रूट थ्री है माइनस सी बी जो है वो एट्टी है। अब इसमें एट्टी कॉमन आ गया, अंदर क्या बचा, root three minus one metre. तो देखिए दो सेकंड में ये जो बर्ड ट्रेवल कर रहा है ना या फ्लाई कर रहा है वो eighty in bracket root three minus one metre है। अब इसमें सेकंड का आर है, on hitting the tree how far did the ball travel in the sky when Kaushik saw the ball. तो ट्री को हिट करने के बाद ये जो बॉल है वो स्काई में कितना ट्रेवल करता है जब Kaushik उस बॉल को देखा था। तो देखिए इस क्वेश्चन को समझिए, यहाँ पे बॉल एफ था, ये ट्रेवल करते हुए ट्री के पॉइंट ए तक पहुँचा जहाँ पे बर्ड्स हैं। तो ये जो ट्रेवल कर रहा है वो यहाँ पे एफ ए है, ये जो एफ ए डिस्टेंस है उतना बॉल ट्रेवल कर रहा है, या जी बी के बराबर बॉल ट्रेवल कर रहा है। तो इसके लिए फिर हमको यूज करना होगा ये जो ट्रायंगल है सी एफ जी उसको, जिसमें एंगल ऑफ एलिवेशन 60 डिग्री का है, क्योंकि ऑलरेडी हमको सी बी तो मालूम है। फिर इसमें हमको जी बी फाइंड आउट करने के लिए C B minus C G करना है, जिससे जो बाल का जो ट्रेवलिंग है या बाल जो ट्रेवल किया है ना, वो डिस्टेंस हमको मिल जाएगा। अब इसके लिए हमको ट्रायंगल सी एफ जी में टेन सिक्सटी को यूज करते हुए ये जो डिस्टेंस है ना सी जी, इसको हमको फाइंड आउट करना है। तो इसको लिखेंगे कि in triangle C G F tan sixty degree equal to F G upon C G, ठीक। तो टेन सिक्सटी का वैल्यू होता है root three equal to F G है एट्टी और सी जी हमको फाइंड आउट करना है। तो सी जी इक्वल टू क्या होगा, eighty upon root three metre, ठीक। और हमको चाहिए क्या, हमको यहाँ पे डिस्टेंस चाहिए जी बी का, तो जी बी इक्वल टू होगा सी बी माइनस सी जी, ठीक। अब यहाँ पे सी बी हमको मालूम है एट्टी है, तो eighty minus eighty divided by root three. इसको आगे जाके सॉल्व करेंगे तो इसका एलसीएम हो जाएगा रूट थ्री और यहाँ पे होगा eighty root three minus eighty, और इसमें एट्टी कॉमन आ जाएगा तो यहाँ पे अंदर में हमको मिलेगा root three minus one divided by root three metre. इसका आंसर जो है ना eighty in bracket root three minus one by root three metre होगा। मैंने इसको रेशनलाइज करके देखा है, देखने के बाद इसका आंसर जो है ना eighty by three in bracket three minus root three metre आ रहा है, लेकिन आपको आंसर यहीं तक लिखना है। अब इसमें क्वेश्चन नंबर थर्ड है, what is the speed of the bird in metre per minute if it had flown twenty in bracket root three plus one metre. तो इसमें जो है ना बर्ड की स्पीड को हमको फाइंड आउट करना है मीटर पर मिनट में। याद रखिएगा ना, ये मीटर पर सेकेंड नहीं है, क्या है, मीटर पर मिनट। अगर बर्ड जो है ना जो डिस्टेंस ट्रेवल करता है वो है twenty in bracket root three plus one metre. अब यहाँ पे देखिए एक ट्विस्ट है, जो बर्ड डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है टू सेकेंड में ए डी या बी, वो हम पहले फाइंड आउट कर चुके हैं, लेकिन थर्ड क्वेश्चन में ना इस डिस्टेंस को इसने चेंज कर दिया है। अब बर्ड वही टू सेकेंड में डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है twenty in bracket root three plus one metre, और हमको मालूम है कि स्पीड इक्वल टू होता है डिस्टेंस अपान टाइम, ठीक है। तो इस फार्मूला का यूज करके अब हम फाइंड आउट करेंगे कि मीटर पर मिनट में बर्ड का जो स्पीड है ना वो कितना है। अब देखिए फार्मूला को हमने लिख लिया, speed of the bird equal to distance flown by time taken. यहाँ पे डिस्टेंस जो ये कवर कर रहा है वो है twenty in bracket root three plus one, ठीक। और हमको मालूम है जो टाइम ले रहा है वो दो सेकेंड का है, तो ये टू वन जा टू और टू टेन जा ट्वेंटी, ये हमको मिला ten in bracket root three plus one, है ना, मीटर पर सेकेंड मिला, ठीक। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, वन सेकेंड इक्वल टू होता है वन अपान सिक्सटी मिनट, तो यहाँ पे जो सेकेंड है ना उसको हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे वन अपान सिक्सटी से, तो ये होगा ten divided by root three plus one divided by one upon sixty metre, ये हो जाएगा पर मिनट। ठीक, अब ये सिक्सटी ऊपर चला जाएगा तो हमको मिलेगा sixty into ten in bracket root three plus one metre per minute. तो सिक्सटी इंटू टेन होता है six hundred, six hundred in bracket root three plus one metre per minute, इसका स्पीड हो जाएगा मीटर पर मिनट में, और यही क्या होगा इसका आंसर होगा।